नमस्कार, मैं हूं कुमार राकेश और आप देख रहे हैं Bihari Khabar Tak। अभी मैं उपस्थित हूं पूर्वी चंपारण जिले के बंजरिया प्रखंड के फुलवार दक्षिणी पंचायत के सरपंच पद के प्रत्याशी जितेंद्र कुमार यादव उर्फ जीतलाल प्रसाद यादव जी के दरवाजे पर। और मेरे सामने मेरे कैमरे पर जो मेहमान उपस्थित नजर आ रहे हैं, ये फुलवार दक्षिणी पंचायत के सरपंच पद के भावी प्रत्याशी जितेंद्र कुमार उर्फ जीतलाल प्रसाद यादव जी हैं। और आपको बता दें, बिहार में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लेकर छह चरणों की मतदान खत्म हो चुकी है, सातवां चरण का मतदान सर पे है। और ऐसे में जो भी जनप्रतिनिधि है अपनी किस्मत आजमाने के लिए चुनावी दंगल में कूद चुके हैं और लगातार पब्लिकों से, आम मतदाताओं से संपर्क कर रहे हैं। और आपको बता दें कि इनका नामांकन भी हो चुका है, एक दो रोज में इनका सिंबल भी मिलने वाला है। और ये बंजरिया प्रखंड से बिलोंग करते हैं, सरपंच पद के भावी प्रत्याशी है। आइए हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि इस बार के त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में ये जो सरपंच पद के प्रत्याशी होने जा रहे हैं, तो ये ग्राम कचहरी के अंतर्गत किस तरह से न्याय व्यवस्था को कायम करेंगे और न्याय के लिए कौन-कौन सी कदमें उठाएंगे। सबसे पहले सर, मेरे Bihari Khabar Tak में आपका स्वागत है।
धन- धन्यवाद।
सर, हम आपसे जानने की कोशिश करेंगे कि आप इस त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में फुलवार दक्षिणी पंचायत से सरपंच पद के प्रत्याशी होने जा रहे हैं।
जी जी।
पढ़े लिखे भी हैं, युवा भी हैं, और हमने देखा है सर कि आप राजनीति में काफ़ी दिलचस्पी भी रखते हैं, पूर्व में भी आप चुनाव लड़ चुके हैं, 2016 में आप चुनाव लड़ चुके हैं।
जी जी। जी। जी जी, दो हज़ार सोलह में। सोलह में लड़े थे।
सर, हम आपसे जानने की कोशिश करेंगे कि आपने इस पंचायत चुनाव में सरपंच पद ही क्यों चुना?
इसलिए कि सर हम 2016 से, उसके पहले भी 20 साल से हम जनता की सेवा में लगे हुए हैं और सभी जनता की जितने भी काम होते हैं, किसी के माने जिला स्तरीय पर, चाहे किसी ग्राम में जा कर के, चाहे कहीं भी उसके सागा संबंधी में जा कर के, पर पंचायती चाहे जो भी न्याय की बात है वो जाकर हम करते हैं। कोई हमको कहता है कि जनता
तो यानी कि आपकी पर पंचायती में आप काफ़ी दिलचस्पी रखते हैं, रुचि आपकी रहती है।
जी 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 बहुत।
तो सर, हम आपसे जानने की कोशिश करेंगे, जैसे कि आपने कहा कि हम किसी भी जो भी हमारे हित मित होते हैं, जो भी हमारे चित परिचित लोग होते हैं, उनके जो भी कोई भी विवादी मामला होता है उसमें हम पंचायती के तौर में एक पंच के रूप में हम काफ़ी सक्रिय रहते हैं और हिस्सा भी लेते हैं।
जी जी। दिलचस्पी लेते हैं।
सर, हम आपसे जानने की कोशिश करेंगे, यदि इस बार फुलवार दक्षिणी पंचायत की जनता सत्ता की बागडोर आपके हाथों में सौंपती है तो आप इस पंचायत में विधि व्यवस्था को किस तरह से कायम कायम कीजिएगा?
जी जी। हमारा उद्देश्य है सर कि, कि कोई भी केस मुकदमा नहीं होने देंगे और <clears throat> हम हम चाहेंगे कि जो भी मामला होगा हम यहीं पर फरियादें, जनता को मैंने संपर्क में करके और उसको निहोरा पाती करके और सब किसी का मामला थाना पर नहीं जाए, उसके बाद कोर्ट में नहीं जाए, यही हमारा मेन उद्देश्य है।
सर, अभी अभी सर आपने थाना की बात कही, विवादित मामलों को कि हम थाना में नहीं जाने देंगे, लेकिन सर हम हमने अक्सर देखा है पंचायत में जब भी छोटी मोटी विवादें होती है दो पक्षों के बीच, तो जो ग्रामीण लोग होते हैं वे छोटी छोटी विवादों को लेकर अक्सर पुलिस प्रशासन थाना कोर्ट कचहरी में चले जाते हैं। हम जानने की कोशिश करेंगे कि सर आप इन छोटी छोटी विवादों को अपने ग्राम कचहरी के माध्यम से किस तरह निपटाने का काम कीजिएगा?
सब किसी को बुलाएंगे, अपने पंचों को बुलाएंगे और जो भी यहाँ अच्छे गण्यमान्य लोग हैं सब किसी को बुला करके और हम चाहेंगे कि इस मामले को इस, इसी जगह पूरा फैसला फाइनल कर दें और कोई हमारे नागरिक थाना पर नहीं जाए और कोर्ट में नहीं जाए, यही हमारा उद्देश्य है।
सर आपका, आप जैसे कि बता रहे हैं कि हम चाहेंगे कि किसी भी मैटर को थाना कोर्ट कचहरी में नहीं जाने दें, सर ये ग्राम कचहरी जो है, ये सरपंच पद जो है और ग्राम कचहरी जो है, इसको न्यायपालिका की प्रथम सीढ़ी मानी जाती है।
जय जी जी।
संविधान में ये भी वर्णित है कि ये ग्राम कचहरी जो है यह न्यायपालिका की यह प्रथम सीढ़ी है।
ये भी है
सर आप अपने पंचायत के जो भी आम नागरिक हैं उनके लिए ग्राम कचहरी के माध्यम से कौन कौन सी सुविधाएं आप उनको अवेलेबल कराएंगे, कौन कौन सी जो जिसे कि केस मुकदमा की ही बात कर लीजिए, तो हमने देखा है सर कि अभी हाल फिलहाल में पिछले दिनों हमने देखा है सर कि अब कोर्ट से भी बहुत सारी मुकदमाएं जो है जो कोर्ट में पहले से लंबित है उसको ग्राम कचहरी में ग्राम कचहरी में उसको ट्रांसफ़र किया जा रहा है।
सही है। ग्राम में चले गए, सुलझाया गया है।
और जो एस डी जी एम जो होते हैं उनके द्वारा केसों को ग्राम कचहरी में भेजा जा रहा है कि ग्राम कचहरी के ही स्तर से इन विवादों को सुलझाया जाए, निपटारा कराया जाए। सर यदि कोर्ट से, न्यायालय से अगर पंचायत की विवादित मामले अगर ग्राम कचहरी में आती है तो आप उन विवादित मामलों को किस तरह से खत्म करने का काम कीजिएगा?
वही करेंगे कि मान लीजिए कि सब किसी को बैठा करके आ, इस मामला को हम सॉल्व करेंगे यहीं जा नहीं जाने देंगे कोर्ट में। जी कि जनता का हमारा रुपया नहीं लगेगा कोर्ट में जाएगा थाना पर जाएगा उसमें पैसा लगता है। तो पैसा हम नहीं लगने देंगे हमरो विकास थोड़े करना हमको हम किसी को झगड़ा न नहीं होने देंगे।
सर विकास नहीं करना है, बात ठीक है कि विकास नहीं करना है,
आई हम पैसा कमाने के उद्देश्य से नहीं ना लड़े हैं सरपंच में।
लेकिन सर आप आप अच्छी बात कर रहे हैं कि विकास हमको नहीं करना है, लेकिन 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 सर जी जी
हम प्रति प्रतिष्ठा के लिए लड़े हैं मैं। हम सरपंच पद पर इसलिए लड़े हैं कि हम समाज में हमको प्रतिष्ठा मिले। किसी के दरवाजे पर अगर हम जाएं तो हमको कहे कि सरपंच साहब आए हैं, कुर्सी दीजिए, चाय पिलाइए, हम हमको प्रतिष्ठा ही चाहिए, हमको पैसा नहीं चाहिए। हम पैसे
अच्छी बात है सर, आप सरपंच पद के प्रत्याशी है और सरपंच को जो है ग्राम कचहरी का न्यायाधीश माना जाता है। सर पंचायत में विकास से संबंधित भी बहुत सारी योजनाएं आती है मुखिया लोग लोगों के अंडर में। सर अगर हमने देखा है कि पंचायत में जो सिटिंग कैंडिडेट होते हैं, निर्वाचित कैंडिडेट होते हैं, विकास संबंधित योजनाओं को धरातल पर उतारने के लिए, जैसे कि मुखिया जी लोग जो होते हैं वे काफ़ी करप्ट होते हैं और सरकार की योजनाओं को धरातल पर सुचारू रूप से नहीं उतार पाते हैं।
जी जी।
इसको इसमें आपकी क्या भूमिका रहेगी? क्योंकि आप तो ग्राम कचहरी के आपको न्यायाधीश माना जाएगा और आप आप यदि उस पर नज़र रखेंगे तो योजनाओं को सुचारू रूप से धरातल पर उतारा जा सकता है।
हम जी जी। ठीक है। तो हम चाहेंगे हम चाहे सुनिए हम सरपंच पद पर ठीक है लेकिन हम चाहेंगे कि जनता में हमारा ऐसा माने पकड़ बने कि हमको जनता विधायक बना दे, हमको मुखिया बना दे, हम विकास का भी काम करेंगे।
उसको आप क्या चलिए आप विकास की बात करते हैं और आप अभी वर्तमान में सरपंच पद के प्रत्याशी हैं।
जी।
सर जनता आप पर ही विश्वास क्यों करे? कौन ऐसी खूबियां है आप में कि जनता आपको अपना नेता चुने?
हमको अपना नेता जानता है इसलिए हमको विश्वास है कि हम आज तक किसी का पाँच गो रुपया हम नहीं ठगे हैं और ना किसी के साथ हम धोखेबाजी किए हैं। जो भी जनता हमको खोजा है कि बारह बजे रात को अगर चलना है कहीं पर जी नहीं किए हैं आज तक किसी और को
आप धोखाबाजी की बात कर रहे हैं सर, अच्छी बात है, अभी तक आप धोखाबाजी नहीं किए होंगे, ये अच्छी बात है। लेकिन सर कोई भी जनप्रतिनिधि दूध के धुले नहीं होते हैं। जब जब चुनाव आते हैं तो हमने देखा है कि सर जनप्रतिनिधि तरह तरह के वादे करते हैं और चुनाव जीतने के बाद वही जनप्रतिनिधि जो चुनाव के समय में जो चुनाव के समय में भ्रष्टाचार के विरोध में आवाज़ उठाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, और वही जनप्रतिनिधि भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने लगते हैं, धोखाधड़ी जैसे मामलों में संलिप्त होते हैं।
बदल जाते हैं।
आपका इस पर क्या स्टेप रहेगा?
एकदम हमारा वादा है कि हम आज तक न धोखाधड़ी किए हैं और न करेंगे, न्याय करेंगे।
और उसके बाद विकास का भी काम हम संभव करेंगे कि विकास का भी काम हम संभव से किसी कहीं से हम ले आ करके अपने पंचायत में करेंगे, यही हमारा उद्देश्य है।
तो आप विकास की बात कर रहे हैं, कह रहे हैं, इसका मतलब है कि ये आपके बातों से ये प्रतीत होता है कि आप ये तो आप एक जरिया आप बना रहे हैं।
जी। जी जी। जी, इसमें हम प्रावधान पकड़े हैं, ये पहल का सीढ़ी पर हम सोच रहे हैं कि पहल का सीढ़ी पर चढ़ें, इसके बाद हमको जनता से ऐसा काम करें कि जनता हमको विधायक तक पहुंचा दे, उसके आगे तक भी कोशिश करेंगे, क्योंकि हम हम जनता की आज तक संभव हम माने समर्थ भी हैं कि हम विधायक में भी चुनाव लड़ सकते हैं, मुखिया में भी लड़ सकते हैं, तो लेकिन जनता हमको पहचाने उसके बाद हम लड़ेंगे, यही हमारा उद्देश्य
चलिए, आप जैसे कि बता रहे हैं कि हम सरपंच पद ये मेरा एक शुरुआती माध्यम है, इसको हम माध्यम मान रहे हैं, अच्छी बात है और विकास की भी बात बात आप कर रहे हैं।
है। शुरुआती माध्यम है। जी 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 जी। जी, करेंगे विकास।
सर, आगे यदि आप आपको पंचायत की जनता मौका देती है विकास से संबंधित पद के लिए, तो आप किस तरह से डील कीजिएगा पंचायत को?
वही ना मेन उद्देश्य है हमारा कि जनता का हम काम करेंगे, जनता का केस नहीं होने देंगे, उसे मैंने जो भी केस नॉर्मल केस है चाहे जो भी केस है उसको हम जाने नहीं देंगे, ये हमारा मेन उद्देश्य है।
तो आप लोगों ने देखा, ये हमारे कैमरे पर उपस्थित जो मेहमान थे ये जितेंद्र कुमार उर्फ जीतलाल प्रसाद यादव जी फुलवार दक्षिणी पंचायत से सरपंच पद के भावी उम्मीदवार हैं और इनका नामांकन पर्चा भी दाखिल हो चुका है। आठ दिसंबर को दसवें चरण में, दसवें चरण में, दसवें चरण में आठ दिसंबर को इनका चुनाव है।
आठ हाँ दसवें चरण।
अभी चुनाव चिन्ह नहीं मिला है, हो सकता है एक दो दिन में आठ तारीख को इनका सिंबल भी मिल मिल जाएगा।
आठ तारीख को मिल जाएगा, मिल जाएगा।
और आप लोगों ने हमारे चैनल के माध्यम से देखा, हमने जो जो भी सवालात इनसे किया, हमारे सभी सवालों का जवाब इन्होंने बेबाकी से निष्पक्षता के साथ रखा। सर, आप हमारे बिहारी खबर News Channel में आए, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
कैमरा पर्सन अमित कुमार के साथ मैं कुमार राकेश, बंजरिया, पूर्वी चंपारण से।